Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं प्रेगनेंसी में उल्टियाँ ज़्यादा आना या कम आना क्या लड़का होने का लक्षण है या लड़की होने का लक्षण है, सही जानकारी हम आपको देने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें हमारी आने वाली प्रेगनेंसी से रिलेटेड हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। साथ ही दोस्तों, हमारे चैनल पर जो भी जानकारी दी जाती है, हमारी बूढ़ी बुजुर्ग महिलाएं होती हैं वो अपना एक्सपीरियंस हमें बताती हैं। आसपास हमारे जो डिलीवरी होती हैं वो महिलाएं हमें अपना एक्सपीरियंस बताती हैं तो हम आपके साथ शेयर करते हैं। हमारे चैनल पर कोई भी गलत जानकारी नहीं मिलती है, तो इसलिए आपको जो भी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी गर्भवती महिला इसके बारे में जान सकें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, देखो प्रेगनेंसी में काफ़ी सारे जो हार्मोन्स होते हैं उसकी वजह से लक्षण अप डाउन होते रहते हैं, यानी कि चेंज होते हैं बहुत ज़्यादा। फर्स्ट मंथ से लेकर के पूरे नाइन मंथ तक लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन फर्स्ट मंथ से लेकर के थर्ड मंथ के बीच में काफ़ी सारे हार्मोनल्स चेंज होते रहते हैं। तो कोई भी जो लक्षण होता है वो ज़रूरी नहीं है किसी ने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किया, हमने आपके साथ किया तो वो सही बैठ जाए, लेकिन अपनी जिज्ञासा को कम कर सकते हैं, थोड़ी सी शांत कर सकते हैं, इतना ही हम आपसे कहेंगे। तो ये जो उल्टियाँ हैं, देखो प्रेगनेंसी के समय अगर किसी भी गर्भवती सेकेंड मंथ से लेकर के अगर किसी भी गर्भवती महिला को जैसे पता लगता है उसने कंसीव किया है और उसको उल्टियाँ इतनी ज़्यादा होती हैं कि पानी पीते हैं तो वो भी नहीं पचता है, खाना खाते हैं वो भी नहीं पचता है, या फिर बिना बात के बिना कुछ खाए पिए भी उल्टियाँ आती रहती हैं। उल्टियाँ आपको आती हैं पूरी प्रेगनेंसी ये नहीं आएंगी आपको थर्ड मंथ तक ही, यानी कि आपको तीस तीसरे महीने तक इतनी ज़्यादा उल्टियाँ आएंगी कि आपका कुछ भी खाने का मन नहीं करेगा, कुछ भी पीने का मन नहीं करेगा, जो आप खाओगी वही उल्टियाँ आपको होती रहेंगी। उसके अलावा भी आपका जो मुंह है वो कड़वा रहेगा, आपका कड़वापन रहेगा, कोई भी चीज़ खाएंगी स्मेल सी आएगी उसमें और कड़वापन भी आपको महसूस होगा बहुत ज़्यादा। तो ये सबसे बड़ी निशानी होती है लड़का होने की, और ये लक्षण काफ़ी गर्भवती महिलाओं में ही देखा जा चुका है और ये 99% ये लक्षण सही भी साबित होता है। जबकि लड़की होने के टाइम पर ऐसा कोई भी लक्षण दिखाई नहीं देता। लड़की होने के टाइम पर कुछ चीज़ें होती हैं जो उनसे उल्टियाँ आती हैं। ये नहीं है कि पानी पिया उससे भी आ रही हैं, दूध पिया उससे भी आ रही हैं, ऐसा नहीं है। जो चीज़ें जिसमें से बदबू मारती है, स्मेल आती है बहुत ज़्यादा, कई चीज़ें ऐसी होती हैं उनमें से आप उल्टियाँ आ सकती हैं, उनको खाने के बाद आ सकती हैं। लेकिन ये लक्षण ऐसा है लड़का होने का कि इसमें बिना कुछ खाए पिए भी आप उल्टियाँ आती रहेंगी आपको। आपको गर्मी है या सर्दी, आपको ठंडा खाने का मन करेगा, ये ऐसा लक्षण है। तो ये लड़का होने का लक्षण है, बिल्कुल सही लक्षण है ये। ये लक्षण हंड्रेड परसेंट सही साबित होता है।